इंग्लेंड के पूर्व क्रिकेटर और मुख्य कोच ग्रहन थोड़पे ने सेम करन की प्रशन चाकी थोड़पे ने कहा कि इंडियन प्रीमियल लीग में चैने सुपर किंग के लिए खेलने से यूवा औल राउंडर सेम करन को मदद मिली है सैम करन आईपेल दोजार बीच से चैनी सुपर किंग का हिस्सा है और वो फ्रेंचाइजी के परमोख खिलाडियों में से एक के रूप में उब रहे हैं करन ने कुछ समय पहले भारत के खिलाब तीसरे वंडे मैच में इंगलेंड के लिए 20 फो टक बले बाजिकर टीम को जीत की दहलिश तक पहुँचाय था इसके बाद शिरलंका के खिलाब वंडे सिरीज में उन्होंने गिंद बाजी में धमाल मचाया दरसल शिरलंका के खिलाब दूसरे वंडे मैच में करन ने 48 रंदे कर पांच बिकेट लिए इसके साथ ही करन इंगलेंड की टीम में विस्वशनी और राउंडर के तौर पर उब रहे हैं आईपेल ने करन की मदद कैसे की सवाल पर थोरपे ने कहा कि टी ट्वंटी लीक ने युवा खिलाडियों को हाई प्रेशर वाली प्रिस्थितियों में खिलने की अनुमती दी है थोरपे ने आगे कहा मुझे लगता है कि आईपेल ने उनकी काफी मदद की सैम करन जिस भी महौल में गए हैं उसने परती इसपरदा करने की छमता और प्रदर्शन करने का तरीक का खोजने की छमता दिखाई है तोरपे ने कहा बल्ले से उनकी हिट करने की छमता हमेशा से थी मुझे लगता है कि ये वास्तब में एक अच्छे लेवल पर आगे बढ़ा है वो आई पिल में महत्पुन समय पर गिंदवाजी कर रहा है इसलिए दवाव में चनौती ले रहा है 23 साल की उमर में उसे वास्तब में कुछ अच्छे अनवाव मिल रहे हैं तो और पे ने आगे कहा कि इंगलेंड चाता है कि करन सभी फॉर्मेट में खेलने वाले खिलाडी के तौर पर विक्सित हो तो और पे ने कहा बेशक उसे अभी भी वास्तब में कड़ी मेहनत करनी है T20 किरकेट में करन वास्तब में अच्छी तरह से आगे बढ़ा है लेकिन मुझे लगता है कि खुद को पचास ओवर के खिलाडी के रूप में इस्तापित करना भी इसका एक महत्तपून हिस्सा है उसे टेस्ट किरकेट के लिए भी कोशिश करनी होगी क्या दोस्तों आपको क्या लगता है हमारे कमेंट बॉक्स में चलूर बताएं चैहिंद